वेलकम टो टेनकर कैड इस वीडियो में हम एक सर्वो मोटर को पुश बटन से कंट्रोल करेंगे सर्वो मोटर का एक सर्कुट बनाएंगे इसमें हम आडेनो यूज करेंगे और एक ब्रेड़ बोर्ड लेंगे और एक हम लेंगे हैं रिजिस्टर और एक पुश बटन लेंगे और एक माइक्रो सरभो मोटर लेंगे know morning और सरभो मोटर लेंगे यह हमने सारी चीजरीं ले लिए हैं जो जो कंपोनेंट के हमें ज मैंने जरूर्त आहै अब ये push button को हम middle line में रखेंगे breadboard की जैसे हम IC connect करते है middle line में जो बीच में है line और इसके चार channel है इसके button चार button के push button के चार channel है और चैनल हम B को power से connect करेंगे supply देंगे channel B को push button के channel B को बोलने में मेरे आगे पीचे हो सकता है लेकिन ये आप जो आपको सामने देख रहा है उसको दिहान से देखिए साब साब देख रहा है यही बहुत ही अच्छा होता है कि इसमें साब कलियर समझाता है साब देखता है इसको हम जूम भी कर सकते हैं पड़ा भी कर सकते हैं और जितना मर्जी कर सकते हैं यह हमने supply दे दी है अब हम चैनल A को हम देंगे 10 नमबर पिन 10 नमबर पिन यह input output हमारी है यह पिन्स होती है जो फिन हम select करेंगे वह हमने code में फिन हमने देनी है ब्लॉक कोडिंग में ब्लॉक कोडिंग अगर आपको आती है तो ठीक है नहीं आती तो इतनी आसान है ड्रैग ड्रॉप जैसे ही करना होता है उसको ठाउठा के रखनी होते हैं ग्लॉक्स इसको यल्लो कलर से कर देते हैं टैन नमबर पिन हमने यल्लो कलर से इंडिकेट की है इसको हमने चैनल ए से जोड़ाए पुस बटन के और उसके बाद हमने इसी पिन्स पे एक रिजिस्टर लगाई है रिजिस्टर लगाई है और रिजिस्टर को हम रिजिस्टर के लास्ट वरे सीरे में हम ग्राउंड कनेक्ट करेंगे रिजिस्टर को ग्राउंड से कनेक्ट करेंगे यह हमने अडियन बोर्ड के ग्राउंड से कनेक्ट कर दिया अडिनो बोर्ड में काफी सारे कई तीन चार पाँच कुछ ग्राउंड होते हैं हम ग्राउंड को कहीं भी किसी तरफ से भी लगा सकते हैं यह हमने रिजिस्टर लगाई है पुश बटन के एच चैनल पिन पे और उसके बाद ग्राउंड कनेक्ट की है रिजिस्टर से और अब हम यह मोटर के सर्बो मोटर के जो हैं कनेक्शन करेंगे इसको हमने ग्राउंड दिया है फर्स्ट को हमने ग्राउंड दिया है और इन्हों के ऊपर वाले ग्राउंड से कनेक्ट किया है हमने ग्राउंड को मोटर के पिन्स को और जो दूसरा है उसको सप्लाई से सप्लाई दिया हमने सप्लाई हमने ब्रेड बोर्ड से ही ले लिए है जो ब्रेड बोर्ड वर्टिकली शॉट होते हैं तो वो नजदीक था तो वहाँ से हमने सप्लाई ले लिया है चैनल भी पे जो हमने पिन्स पे जो सप्लाई दिया है पुश बटन को वहीं से हमने वहीं से सप्लाई इसको दे दिया है सर्बो मोटर को और तीसरा जो है सिगनल जो हमने लिया है सिगनल जो हमने सिगनल का हमने दिया है तो हमने तीस नमबर पिन से सिगनल छे नमबर पिन से हमने सिगनल लिया है अब देखिए यह ब्लॉक कोर्डिंग मैंने पहले कर ली थी इसमें टाइम थोड़ा सा लगता है यह ब्लॉक कोर्डिंग कुछ नहीं है उठा उठा गर रखने होते हैं तो इसको हमने कितने डिगरी पर करना है जीरो पर यह हमने 90、120 डिगरी में या 90 या 30 जितनी हमने इसको डिगरी पर रखा है उतना ही यह रोटेश्ट होगा और फिर जीरो पर चला जाएगा जैसे ही हम पुछ बटन को प्रेस्ट कर दे हैं और यह rotate हो जाता है और फिर हम unpress करते हैं तो यह unpress होता है तो यह zero पे चला जाता है जो हम प्रेस करते हैं पुछ बटन को तो यह rotate हो जाता है जितने पर हमने उसको सेलेक्ट कर रहा है बलॉक कोडिंग में और उसके बाद ये फिर जीरो पे चला जाता है जब अनफ्रेस्ट होता है तो जीरो पे चला जाता है ये देखके पता चल जाता है ये सारा कुछ ये देखे अब ये 90, 90 डिग्री पे रोटेट हो रहा है और फिर 0 पे आ रहा है देखिए 90 पे रोटेट हुआ फिर 0 पे आ गए जैसे प्रेस्ट करते हैं तो रोटेट होता है और फिर अनप्रेस्ट होता है तो 0 पे आ जाता है अहां है अब इसको हम है कंटिनियुस लिभी कर सकते हैं यह कंटिनियु भी वर करता है मोटर यह कंटिनु चलती रहे है हमारी मोटर इसको एक उपर option आती है तो इसको इसके उपर हम click करेंगे तो ये continue भी चलती है ये मैंने अपना नाम लिख दिया है उपर बाई सूरविड सिंग ये दिखी ये block block बनाने में time लगता है 10 मिनिट से ज़्यादा वीडियो बन जाती तो बड़ी वीडियो कमी दोग देखते हैं तो ये block सामने दिख रहे हैं बस ऐसे उठा के जैसे हम connection करते हैं ऐसे block की drag drop ही करने हैं उठाने हैं और रखने हैं input output control सब उपर दिये हुए हैं आपको variables चाहिए तो variables हाँ जैसे मैंने variables पे click किया तो वहाँ variables में हमने button ए ले लिया है button type करके underscore करके ए कर देना है और फिर ये button हमारा variable select हो गया है देखे बार बार रोटेट करके दिखा रहा हूँ इदर देख लिए coding में देख लिए block coding में क्या है कहां पे लिखा हुआ है rotate पे लिखा हुआ है कि अब देखे ये continuous कैसे रोटेट करते हैं देखे कंटिन्यूसली चल रहा है जैसे हम सिमूलेट करते हैं तो कंटिन्यू चलता है इसमें हमने सीरियल मोनीटर पे भी कोडिंग लगा रखे है सीरियल मोनीटर पे भी हमें 0,1,1 देखता है ये देखे मैं बार बार दिखा रहा हुआ रोटेट करके बुलाओ कोडिंग को थोड़ा रखना सीख लीजिए और ये connection बिलकुल सही है बाकी बिलकुल ओके है चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर दें Thank you very much